हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे New Vlog में। तो दोस्तों, हो चुकी है सुबह की शुरुआत। आज है 18 अगस्त, दिन है रविवार का और सुबह सुबह का समय हो रहा है। तो सबसे पहले सुबह की साफ़ सफाई कर देते हैं। हम भी उठकर आ गए हैं और हमारी नंदद जी भी उठकर आ चुकी हैं। तो यहाँ पर थोड़ी बहुत चीज़ें फैली पड़ी हैं, तो वही हमारी नंदद जी सही जगह पर रख रही हैं, क्योंकि शाम के टाइम में जहाँ पर चीज़ें पड़ी होती हैं वहीं पर छोड़कर हम लोग लेट जाते हैं। और इधर आरोही अभी भी यहाँ पर लेटी है। आज आरोही शाम के टाइम में यहीं पर लेटी थी, जबकि हमें जब आरोही कहीं और जगह पर लेट जाती है फिर नींद नहीं आती है, इसकी चिंता जैसी रहती है। लेकिन शाम के टाइम में हम कई बार आए थे इसको लेने के लिए और ये फिर मानी ही नहीं कि यहीं पर लेटेंगे। यहाँ पर थोड़ा अच्छा लगता है शाम के टाइम में, एकदम से ठंडा ठंडा मौसम और खुले में लेटो तो अच्छा लगता है। और अभी यहाँ पर बुआ चारा भर रही हैं भैंस के लिए और यहाँ पर रखी हैं हमारी भुजरिया। दिन में तो यहाँ बाहर नहीं रखती हैं बुआ और शाम के टाइम में यहाँ पर रख देती हैं बाहर, थोड़ी जो है ना कि ओस पड़ जाए भुजरिया पर तो अच्छे से हमारी भुजरिया जमकर तैयार हुई हैं। और बादल भी हल्के हल्के छाए हैं, क्योंकि इन दिनों में बादल तो सुबह सुबह ही छाए रहते हैं। किसी किसी दिन हल्की फुल्की बारिश हो जाती है, वैसे बादल छाए रहते हैं, धूप नहीं निकलती है, लेकिन गर्मी बहुत तेज़ हो जाती है। और इधर हम आ चुके हैं घर पर। तो आज हम थोड़ी सी कद्दू की सब्ज़ी बनाएंगे, जो कि कल आरोही के पापा लेकर आए थे बाज़ार से, और थोड़ी बनाएंगे दाल। और सुबह सुबह आज हमारे यहाँ चाय के साथ में पराठे बन चुके हैं, जो कि हमारी नंदद जी ने बनाए हैं। और कद्दू मैंने रख दिया है उबलने के लिए, दूध भी मैंने पी लिया है और इधर रख देते हैं अब दाल पकने के लिए कुकर में। तो वैसे तो कुकर हमारा सही से अभी भी नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने संभलवा लिया है, तो दाल आल पक जाती है अच्छे से, थोड़ा सा हल्का हो गया है। और डाल देते हैं हल्दी मिर्च सभी चीज़ें डाल देते हैं, छोड़ देते हैं पकने के लिए। और आज तो काफ़ी टाइम लग गया था दाल पकने में, वैसे तो बहुत जल्दी से दाल पक जाती है कुकर में, लेकिन आज पता नहीं क्यों थोड़ी सी शायद दाल हमारी ओदी थी, इसी वजह से थोड़ा सा ज़्यादा ही टाइम लग गया था। और कद्दू जल्दी से पक गया था, तो गैस पर ही खाना बना लिया था। आज हमने सभी की दावत कर दी है, जितने भी मेहमान हमारे यहाँ हैं, बड़ी अम्मा, ताऊ और दीदी और दीदी की बिटिया, सभी लोगों की आज दावत की है। तो मैंने कहा चलो दो सब्जियाँ बना लेते हैं और सभी को खाना खिला देंगे। वैसे तो पूड़ी कचौड़ी बना लेते, लेकिन जो है ना कि कुछ लोगों को पूड़ी कचौड़ी पसंद आती हैं, कुछ लोगों को नहीं आती हैं। और हमारे यहाँ भी हम लोगों को कुछ ज़्यादा नहीं पसंद है, पापा को ज़्यादा पसंद है पूड़ी कचौड़ी। तो मैंने कहा चलो हल्का खाना ही बनाते हैं, सादा दाल चावल और कद्दू की सब्ज़ी।
तो यहाँ पर कद्दू तो हमारा उबल चुका है, दाल अभी भी हमारी पक रही है, तो दूसरे चूल्हे पर मैंने दाल रख दी है और इधर कद्दू छौंक देते हैं। तो कद्दू हम छौंकते हैं मेथी से, कुछ लोग लहसुन से भी छौंकते हैं, कुछ लोग अजवाइन से, जिसको भी जिस तरीके का पसंद आता है उस तरीके से बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पर थोड़ी सी डाली है मेथी और कद्दू को अच्छे से फोड़ लिया है ग्लास से कि अच्छे से महीन हो जाए। और थोड़ा सा जो है ना कि हरा कद्दू था तो मैंने थोड़े बहुत छिक्कल निकाले थे, थोड़े थोड़े बहुत नहीं निकाले हैं, क्योंकि छिक्कल भी एकदम से पक जाते हैं, फिर अच्छा लगता है छिक्कल वाला भी कद्दू। तो थोड़ा सा हरा हरा लग रहा है हमारा कद्दू और हरी मिर्च भी थोड़ी सी डाल दी है। तो अच्छे से चला देते हैं। तो कद्दू तो बनकर हमारा तैयार हो चुका है, अब बाकी है दाल। तो दाल को भी बस जल्दी से पका ले पका लिया था और उसके बाद में अब लगा देते हैं छौंका। तो यहाँ पर सभी चीज़ें अच्छे से भून लेते हैं, फ्राई कर देते हैं दाल को। और वैसे तो सिंपल तरीके से अगर छौंको तो जीरा डाल दो और लाल मिर्च, फिर भी अच्छी लगती है दाल। लेकिन जब कोई होता है, जब जैसे है ना कि <laughs> कोई मेहमान होता है और या कोई ए, बोलता है कि फ्राई कर लो दाल को, आरोही के पापा को भी ये फ्राई वाली दाल अच्छी लगती है, तो मैंने कहा चलो फ्राई ही कर लेते हैं। और देखने में भी अच्छी लगती है जब हम फ्राई करते हैं दाल को। तो यहाँ पर अच्छे से प्याज लहसुन सभी चीज़ें मैंने डाल दी हैं, भून लेते हैं। अभी टमाटर डालने बाकी हैं, छोटे छोटे पीसों में मैंने टमाटर भी कट कर लिए हैं और अच्छे से भून कर फिर दाल को डाल देते हैं। और दाल जो है ना कि थोड़ी सी मैंने पतली ही बनाई है, गाढ़ी ज़्यादा नहीं बनाई है। एक दिन अभी दो चार दिन हुए तब मैंने बनाई थी, थोड़ी सी गाढ़ी दाल हो गई थी, तो सभी लोग बोल रहे थे कि थोड़ी सी पतली बनाया करो, तो मैंने आज थोड़ी सी पतली ही दाल बनाई है। तो यहाँ पर दाल भी हमारी बन चुकी है, अब बस रोटियाँ सेंकनी बाकी हैं। और तब तक हमारी ननद जी ने फिर रोटियाँ भी सेंक दी थी। अभी हमारी ननद जी सेंक ही रही हैं रोटियाँ, तब तक हम इधर खाना लेकर आ गए हैं। मैंने कहा सभी के लिए खाना लगा देते हैं, तो बुआ सभी को बुलाकर लेकर आ चुकी हैं कि सभी लोग खाना खा लो चल के, काफ़ी टाइम भी हो चुका है। तो यहाँ पर सभी लोग खाना खा रहे हैं और ताऊ जी हमारे खाना खा चुके हैं आरोही के पापा के साथ में ही। तो ये सभी लोग अब खा रहे हैं यहाँ पर खाना, बुआ पापा और हमारी बड़ी अम्मा, दीदी, दीदी की बिटिया, सभी लोग खाना खा रहे थे। और खाना सभी लोग खा चुके थे। उसके बाद में हम लोगों ने भी खाना खा लिया है। अब बस काम बाकी रह गए हैं, जो भी चौका बर्तन के बर, काम होते हैं। तो सबसे पहले मैंने कहा बर्तन धुल लेते हैं और थोड़ी बहुत जो भी साफ़ सफाई है वो बाद में करेंगे। और इधर आरोही देखो कपड़े निकाल कर खड़ी है, क्योंकि इसको है नहाना और टंकी का पानी आ रहा था, तो इसी वजह से ये बोल रही थी कि मम्मा हम नहाएंगे। मैंने कहा अभी नहा लेना, पहले हम चौकी खाली कर दें और अच्छे से सफाई यहाँ की कर दें, उसके बाद में नहाना। और कपड़े इसने पहले ही निकाल दिए हैं कि जल्दी से बस नहा लें। और जब पानी आता है फिर पानी तो बहुत सारा आता है, अभी पानी बंद नहीं होगा क्योंकि पानी लगभग एक घंटा या डेढ़ घंटा पानी आता है, जितना ज़रूरत होता है उतना हम लोग यूज कर लेते हैं, उसके बाद में बंद कर देते हैं पानी को। और वैसे तो किसी किसी के यहाँ तो पानी पूरा दिन चलता है, जब आता है तो चलता रहता है, कोई कुछ भी काम भी नहीं होता है फिर भी चलता है। लेकिन हमें बिल्कुल भी पानी बेफालतू में फैलाओ फिर अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि हम लोग जानते हैं पानी की क्या कीमत होती है। जब हम लोग बाहर से भर कर लाते हैं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, नल को चलाना पड़ता है और थोड़ा-थोड़ा बिल्कुल पानी निकलता है।
कहाँ जाते?
तो इधर आरोही नहा भी चुकी थी और हमारे जो भी घर के काम थे वो भी हो चुके हैं।
भाई तो गिलास ले जाते।
और यहाँ पर आरोही आई है हाथ धुलने के लिए शायद, और दुपट्टा ओढ़े हुए है क्योंकि बूंदें पड़ रही है तो भीगे ना।
तो होने लगी है बारिश, आरोही गई है पानी पीने नल पर गए दुपट्टा ओढ़ कर।
देखो इस तरीके से दुपट्टा इसने ओढ़ लिया है कि मम्मा भीगे ना, इसी वजह से ये अब लेने के लिए आई है गिलास।
देख लो वही आई है। वो बैठा है वहाँ पर बंदर, ये मोटा सा बंदर।
मैंने कहा गिलास लेकर जाओ, नहीं तो फिर भीग जाओगी जब तक तुम हाथ धुलोगी और पानी पियोगी। और यहाँ पर बैठा है बंदर। तो बंदर तो हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा इन दिनों में परेशान करते हैं। अगर थोड़े से भी बादल छाए रहते हैं तो बादल जब छाए रहते हैं तो धूप नहीं होती है, तो इसी वजह से बंदर बहुत ज़्यादा आते हैं। और उसके बाद का आप सभी के साथ में कुछ भी शेयर नहीं किया है क्योंकि बारिश हो रही थी। और इधर आप सभी से हम मिले हैं दूसरे दिन। आप सभी को हमारा प्यार भरा गुड मॉर्निंग। आज है 19 अगस्त, दिन है सोमवार का, और आज है Raksha Bandhan. तो आप सभी को Raksha Bandhan की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और हमारा तो Raksha Bandhan इतना खास नहीं गया है क्योंकि आप सभी को ब्लॉग में आगे देखने को मिल ही जाएगा। और यहाँ पर सबसे पहले सुबह की साफ़ सफाई कर देते हैं, तो झाड़ू लगा देते हैं। और उसके बाद में अभी chulhe ki Putai करनी है, तो chulhe ki Putai भी कर देते हैं। यहाँ की भी मैंने अच्छे से साफ़ सफाई कर दी है। और भी एक बहुत सारे काम थे सुबह जो कि छोड़ शाम के टाइम में छोड़ दिए थे, तो बहुत सारे काम फिर सुबह के टाइम करने पड़ते हैं। थोड़े बहुत बर्तन भी पड़े थे, लेकिन बहुत सारे काम मैंने कर लिए थे, थोड़े बहुत हमारी नंदद जी ने कर लिए थे, तो जल्दी से सारे काम हो चुके हैं। और वैसे तो सुबह सुबह हम हमारी तैयारी थी, बहुत ज़ोर और शोरों की तैयारी थी, क्योंकि हम लोग जाने वाले थे आज अपने मायके हम। और कई दिनों से हम लोग तैयारी कर रहे थे, लेकिन मायके हम नहीं जा पाए हैं। आप सभी को आगे ब्लॉग में पता चल जाएगा कि किस वजह से हम मायके नहीं गए थे। वैसे बता तो दिया आप सभी को है पहले ही मैंने। और यहाँ पर थोड़े से रखे थे बर्तन, मैंने कहा बर्तन भी अच्छे से सेट करके रख देते हैं। और बर्तन सारे बर्तन जो है ना कि थोड़े से बर्तन इसमें रखे हुए थे जो कि तसले में, और थोड़े बहुत बर्तन पड़े थे चौकी पर, वो भी मैंने धुल लिए हैं। तो सारे बर्तन इधर उधर ही थे और यहाँ पर बर्तन बहुत ही कम रखे हुए थे। और अब तो हमें लग रहा है कि एक अच्छा सा स्टील वाला जो आता है ना कि तसला बड़ा सा जाली वाला, वो लेना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर बर्तन रखना बिल्कुल बेकार है। और ऊपर की साइड से छत से हमारी बालू बहुत ज़्यादा निकल रही है, तो रोज़ ही हम सफाई करके उसके बाद में ही यहाँ पर बर्तन अच्छे से सेट करते हैं। तो आज भी मैंने सफाई की थी पहले, उसके बाद में बर्तन सारे सेट किए थे। और यहाँ पर रख देते हैं चाय। दूध भी हम लेकर आ चुके हैं और आज दूध मिल भी गया था, दीदी बड़ी अम्मा सभी लोग दूध देकर गए थे। तो दूध तो आज बहुत सारा हो गया था, सिमई भी बनाई थी और जो भी खर्चे में आ गया था चाय, और सभी ने पिया भी था दूध, क्योंकि दो तीन जगह का जब इकट्ठा हो जाता है दूध तो बहुत सारा हो जाता है। तो गांव गंवान में ये सारी चीज़ें जो है ना कि व्यवहार में मिल जाती हैं तीज त्यौहार पर। और इधर सभी लोग यहाँ पर चाय नाश्ता कर चुके हैं, हम भी लेकर आए हैं थोड़ा सा दूध, मैंने कहा पी लेते हैं। और आज आरोही के पापा की तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ी हुई है, तो यही कारण है कि हम मायके नहीं जा पाए थे। आरोही के पापा की तबीयत नहीं ठीक है और वैसे तो हम जाते हैं तब आरोही के पापा के साथ में ही जाते हैं, अकेले भी जाते हैं, लेकिन फिर भी जब तबीयत नहीं ठीक है आरोही के पापा की तो हम अकेले भी नहीं जा सकते हैं। और वैसे तो कल हमारी बड़ी अम्मा गई हैं वहाँ पर, जो कि आई थी तो कल गई हैं अपने घर पर। तो वैसे तो कल भी हम जा सकते थे बड़ी अम्मा के साथ में, लेकिन जो है ना कि कल भी इनकी थोड़ी सी तबीयत बिगड़ी हुई थी, लेकिन इतनी नहीं थी। आज बहुत ज़्यादा इनकी तबीयत बिगड़ गई थी। ये सुबह से ही लेटे हुए हैं और कुछ इन्होंने खा, खाया पिया भी नहीं है, थोड़ी सी बस चाय पी थी और दो तीन बिस्किट खाए थे, फिर टेबलेट खा ली थी, लेकिन टेबलेट से भी कुछ भी नहीं असर हुआ कि थोड़ा बहुत बुखार ही कम हो जाए। तो इसी कारण हम फिर मायके नहीं जा पाए थे। और अभी भी आरोही के पापा की तबीयत ठीक नहीं है। और इधर हो चुकी है हमारे यहाँ पूरे घर में लिपाई, और बुआ ने की है पीछे वाले घर में, यहाँ पर की है हमारी ननद जी ने। तो मैंने नहीं आज लिपाई पुताई कुछ भी कर पाई है, हमें अच्छा भी नहीं लग रहा था। और वैसे तो ये बोल रहे थे कि चलेंगे, अभी जो है ना कि सुबह के टाइम ये नहीं बोल रहे थे कि नहीं जाएंगे, बाद में जब इनकी तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं हुई तब हम नहीं गए थे। और यहाँ पर मैंने कौर ली है सेवई, क्योंकि सेवई भी थोड़ी सी बनानी है और थोड़ी सी पूड़ी कचौड़ी भी बनाएंगे और घुइयाँ की सब्ज़ी बनाएंगे। तो यहाँ पर घुइयाँ को पहले छील लेते हैं, कौर लेते हैं घुइयाँ को, और आलू जो मैंने रखे हैं इसकी हम कचौड़ी बनाएंगे और थोड़ी सी बस पूड़ी बनाएंगे। तो सुबह के टाइम सभी ने फिर सेवई खा ली थी, सेवई मैंने पहले ही बना ली थी, पूड़ी कचौड़ी थोड़ी सी देरी में बनाई थी, तो फिर बाद में सभी ने पूड़ी कचौड़ी खाई थी। और घुइयाँ थोड़ी सी इन दिनों में बारिश हो गई है तो उसकी वजह से थोड़े बहुत दाग पड़ जाते हैं, तो थोड़ी बहुत ख़राब निकल गई थी। और सब्ज़ी तो हो गई थी, क्योंकि हम लोग तो हम भी नहीं पूड़ी खाते हैं तो सब्ज़ी कम ही थी, तो इन लोगों के लिए हो गई थी आराम से इतनी सब्ज़ी। और वैसे तो सभी लोग अगर पसंद करें पूड़ी तो सब्ज़ी कम है। और चटपटी मैंने घुइयाँ कौरी थी, तो यहाँ पर नमक मिर्च और हरी मिर्च धनिया सभी चीज़ें डाल देते हैं।
और अच्छे से घुइयाँ को कौर कर रख देंगे। और पूड़ी कचौड़ी काफ़ी टाइम के बाद में बनाई थी। अभी हम बनाएंगे सब्जी कौर कर, उसके बाद में बनाएंगे सिवई। और सारी तैयारी करके मैंने रख ली थी पहले ही, तो थोड़ा सा जल्दी हो जाता है कि पहले से ही सारी तैयारी करके रख लो। और अभी जो है ना कि थोड़े बहुत काम भी थे घर में, बहुत सारे काम अभी हमारी ननद जी कर रही हैं और सारी तैयारी करके रख लेंगे तो बाद में बस चूल्हे पर फिर हम लोगों ने बनाई थी पूड़ी कचौड़ी। और आरोही को मैंने सुबह सुबह ही आज तैयार कर दिया था कि आरोही बोल भी रही थी कि मम्मा नानी के घर पर चलेंगे, तो मैंने कहा हाँ चलेंगे, क्योंकि आरोही काफ़ी दिनों से बोल रही है कि मम्मा नानी के घर पर चलो। और यहाँ पर आरोही आ गई थी थोड़ा सा आलू खाने के लिए। और आरोही ने कल मेहंदी भी रखवाई है हाथों में, एक हाथ में अच्छे से रच गई है, एक हाथ में इन्होंने जल्दी से धुल दी थी तो अच्छे से नहीं रची है।
देखा इनकी तबीयत नहीं ठीक है अगर ठीक रही तो उता चले जाई संजा लो।
और यहाँ पर मैंने सिवई रख दी थी पकने के लिए और ज़रा देर के लिए हम हट गए कि सारा जो है ना कि पानी बाहर निकल गया है, तो गैस पर भी फैल गया है थोड़ा बहुत, तो इसको भी अभी साफ़ करना है, साफ़ कर देंगे। और यहाँ पर हमारे यहाँ जो भुजरिया बोई जाती हैं उनके खिलाया जाता है, सबसे पहले उन्हीं को खिलाया जाता है, फिर सभी लोग सिवई खाएंगे। और राखी भी बांधी जाती है, तो यहाँ पर आरोही और हमारे ननद जी राखी बांध रही हैं और भुजरिया को अभी सिवई भी खिलाएंगे।
ये आरोही देखो बात ले
तो इस तरीके से हमारे यहाँ भुजरिया का त्यौहार मनाया जाता है। और आप सभी के यहाँ किस तरीके से भुजरिया का त्यौहार मनाया जाता है आप सभी भी कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा।
नीचे को बांधो बिटिया थोड़ा।
और एक हमारी दीदी जी ने कल कमेंट भी किया था कि ये सब क्या हो रहा है आपके यहाँ, तो ये हमारे यहाँ Raksha Bandhan का त्यौहार और भुजरिया का त्यौहार मनाया जाता है, जो कि कल मैंने फ़ोटो आप सभी के साथ में शेयर की थी भुजरिया वाली, तो वही दीदी पूछ रही थी कि ये सब क्या हो रहा है आपके यहाँ।
अब आएंगे।
तो यहाँ पर अभी तो सुबह के टाइम भुजरिया को खिला पिला दिया जाता है और इस तरीके से बस पूजा हो जाती है। तो यहाँ पर आरोही ने भी खिला दिया है और हमारी ननद जी ने भी। उसके बाद में हमारे यहाँ फिर राखी का त्यौहार मनाया जाता है, जो कि Raksha Bandhan का। और अब आरोही अपने भाइयों के राखी बांधेगी। तो यहाँ पर सबसे बड़े भाई आरोही के आ चुके हैं, इनका नाम है अनमोल। तो इनके सबसे पहले राखी बांधेगी आरोही। और यहाँ पर आरोही ने आज सारी तैयारी कर ली थी, वो सारी चीज़ें मैंने आप सभी को दिखा नहीं पाई हैं। चंदन भी तैयार करके रख लिया था, रोली चंदन, और राखी आखी निकाल कर रख ली थी प्लेट में। तो आज बहुत ज़्यादा हम लोग खुश हंस भी रहे थे कि आरोही ने देखो कितने अच्छे से तैयारी की है। और अभी छोटी है तो इसी वजह से अच्छे से गांठ नहीं लगा पाती है राखी में, तो मैंने लगा दी है। और यहाँ पर इस तरीके से आरोही खिला रही है अपने भाइयों को। और अभी दो लोग और बाकी रह गए हैं, जो कि एक लोग इनसे छोटे हैं, फिर सबसे छोटे हैं। ये जो है ना कि हमारी दीदी के लड़के हैं तीन लोग, उनकी बिटियाँ नहीं हैं, तो इसी वजह से आरोही उन्हीं के राखी बांधती है और भैया दूज भी खिलाती है। और आरव को आरव के लिए मैंने राखी भी नहीं भेज पाई है और आरव इस बार आए भी नहीं हैं। तो पिछली बार आप सभी ने देखा था कि आरव को भी आरोही ने राखी बांधी थी। तो यहाँ पर हम लोग बनाने लगे हैं पूड़ी कचौड़ी। काफ़ी टाइम हो चुका है, लगभग साढ़े दस या ग्यारह बजे का टाइम हो गया था। और आरोही ने राखी जो है ना कि सबसे बड़े वाले जो इनके आरोही के भाई थे उनके बाँध दी थी। अभी एक लोग नहीं आए थे, अभी दो लोग नहीं आए थे, तो उनके बाद में आरोही ने फिर राखी बांधी थी। और यहाँ पर पूड़ी कचौड़ी तब तक हम लोगों ने कहा कि बना लेते हैं और पूड़ी और कचौड़ी साथ में ही दोनों चीज़ें सेंकते जा रहे हैं क्योंकि सभी को भूख भी लग गई थी। तो हम लोगों ने कहा कि साथ में सेंकते भी जाएंगे और सभी के लिए खाना भी लगा देंगे तो सभी लोग खा लेंगे। तो इधर कचौड़ियाँ भी बना ले ली हैं और पूड़ी भी बना ली हैं। तो बाद में धीरे धीरे अब बनाते रहेंगे, जल्दी नहीं रहेगी। तो जो भी लोग आएंगे, पापा या आरोही के पापा ने भी दो दो चार कचौड़ियाँ खा ली थी, कचौड़ी खा ली थी। वैसे तो जो है ना कि उनकी तबीयत पूरे दिन ठीक नहीं रही थी, लेकिन खाना तो है ही कुछ ना कुछ, और दवाई भी लेना था। दवाई ये कल लेकर तो आए थे, लेकिन कुछ ज़्यादा खास दवाई नहीं लेकर आए थे, ऐसे ही हल्की फुल्की इन्होंने दवाई ले ली थी सर्दी की ही, और बुखार इनको तेज़ हो गया था। और ये जब भी जाते हैं कहीं पर, अगर ठंडा पानी पी लेते हैं या फिर ठंडी जगह पर रहते हैं तो सर्दी इनको हो जाती है बहुत जल्दी से। और पूड़ी कचौड़ी बन गई थी, उसके बाद में फिर सभी लोगों ने खाना भी खा लिया था और थोड़ी ही बनाई थी, ज़्यादा नहीं बनाई थी क्योंकि शाम तक रखी रहती हैं पूड़ी। पूड़ी तो नहीं ख़राब होंगी, कचौड़ियाँ ख़राब हो जाती हैं जो आलू वाली कचौड़ी होती है। और इधर आरोही अब इनके राखी बांधने के लिए बैठ गई है, तो मैंने कहा इनको भी बांध दो राखी। और <laughs> आरोही जो है ना कि खुश हो जाती है जब त्यौहार जब भी कोई आता है। और अब जो है ना कि बस यही रटना लगा रही थी कि मम्मा नानी के घर कब चलोगी, तो मैंने कहा चलेंगे, और इसको बताया नहीं था कि आज अब नहीं जाएंगे। तो और आप सभी दोस्तों को तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।
रुचना लगाए तो?
आप सभी बहुत प्यारे प्यारे कमेंट करते हो, हमें बहुत अच्छा लगता है।
हाँ एक और खवाए दो।
इसी तरह आप सब हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखना।
तनिक आरोही खवाए दो।
और जो दोस्त हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। और आज के लिए दोस्तों बस यहीं तक।
ए तो भारी
आज का ब्लॉग हमारा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। कल फिर मिलेंगे एक New Vlog के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते।
अब ना एक
अपना बहुत ही ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा।
पानी ले आओ तो मैं।